कि अपने पाल में जाओगी तो नेपाल में एक वेरी इंटरस्टिंग तूरिस प्लेस मन्दिर मैं आपका मन्दिर के बारे मैं आपके बताओंगा तो आए इस वीडिय को साट करते है Have to suffer through the thinking Why do I Have the feeling that we're sinking I need to find a way Find a way Find a way Find a way out Find a way out Find a way out Find a way out If you plan a trip to Nepal What do you need to do? By road Not by air By road 100 km 100 km 100 km 100 km 100 km You can plan your chances And need to have your time I also work over 100 km By taxi By cab właściwie Volvo By bike If you definitely feel free सबसे पहले आपको एक टिकेट लेनी पड़ती है जब आप इसके हैं 500 इंडियन रुपी बारे में बात कर रहा हूं 500 इसकी कोस्ट इतनी क्यों है मैं आओं सबसे पहले वहाँ पे या पैदल नहीं जा सकते वहाँ पे जाने के लिए आपको यूज करने पड़ती है केबल कार जी हाँ क्योंकि केबल कार आपको लेकर जाती है और वो कम से कम तीन से चार पहाड क्रोस करने के बाद वो मंदिर आता है और जब वो मंदिर आएगा जैसे आप वह पे पहुंचोगे तो सबसे पहले तो एक मार्केट आपको दिखेगी मार्केट के बाद जब आप क्रोश कर लोगे तो पैदल का रास्ता में कम से कम 15 मिनट मंदिर तक पहुंचने का जब आप मंदिर में जाओगे देखोगे सारी चीजें मंदिर का जो अंतुंचर वह थ्टोड़ा यापनीज अर्केटर से मिला हूआ है इंडियन अर्कित्टर से भी मिला हूआ है तो अ मिल्सको बोलेंगे केबल कार लेके जाएगी कम से कम मैं बता रहा हूं at least 15 to 20 minutes जो आप केबल कार में जाओगे तो द जो आप वो नेचर को एंजोय करोगे once you see the nature by your eyes then you'll realize like how beautiful Nepal is right जो आप केबल कार में जाओगे नेपाल ट्रैवल करने के लिए मन कामना मंदर के लिए तो आपको पतल लेगी हाँ जो पहाड की जो life है वहाँ पे लोग रहते हैं वहाँ पे लोग घेती करते हैं वह सरी चीज़े करते हैं और जब केबल कार में जाओगे तो यूज फिल तो गोड जब भी आप नेपाल जाओगे तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि मन कामना मंदिर आप बिल्कुल प्लैन करो ठीक है तो पहुंचने वहाँ से पहुंचने के बाद जो आप मार्केट आती है मार्केट के बाद आप पंदरामेंट वाकिंग डिस ऐसा कुछ नहीं है जो होता है वो सबको पता है बट ऐसा माना जाता है कि जो भी बंदा वहाँ पर जाके कोई मनो कामना करता है वो मनो कामना उसकी 100% पूरी होती है तो यसा है मानना है बाकि I have not done anything like that if you want to do if you believe in Hinduism if you believe in Indian goddess so definitely you should go and ask something so definitely that will be completed तो यह एक धारना है वहाँ पे लोगे जब भी आप जाओगे मनो कामना में जाके आप कोई कामना करते हो और को इच्छा रखते हो तो 100% पूरी होती है तो यह उस मंदिर की खासियत है तो एडवेंचर प्लस हिंदूइजम रिलीजन के लिए एक अडवेंचर चीज तो दो अश्रो looking pretty अफ्राति प्राइस तो यह नेपाल चार्ज़ कर रहे है और टोटल आपका सहीद्ध कर चारघ नेजहीं और और है कामना ने जरति वा इस कार को बनाया और एक्जीट किया है that is very interesting मैं तो बोलूँ है क्योंकि जब मैंने जाके वहाँ पर उसको फिल गया एंजोई किया क्योंकि मैंने समझता कि आप उस जगह पर जा सकते हो क्योंकि नदीभी रास्ते में आती है बहुत सारे पहाड है पहाड का रास्ता यू नो वैरिवल इंजरस तो जो केबल कार है इस वेरी इंट्रस्टिंग और यू इन्जोई एक टैवल जर्नी वंस यू विल गो देर तो इस दे तिंग ओल अबाउट मन कामना मंदिर के पहुचने के बाद आप आराम से वाप से एक दो गंटा आराम से स्पैंड कर सकते हो पूरा जब प्रॉप में आप आप वियू देखोगे तो यह वेरी वेरी ब्यूटिफुल क्योंकि चारो तरफ आपको हरियाली हरियाली द इस दो पहाड़ी एरिया जो पहाड़ी एरिया है जो केबल गासे महा पर बंदे जाते हैं तैट इस तूरिस्ट पोईंट इस पॉर्ट को बिलकुल में समत करना हिंदूजम में आप बिलीव करते हो या फिर नहीं भी करते तेन और वीजिट विजिट खेंगे तो टिकेट प्राइस आफ दे केबल कर आई है आउ तो लड़ी मैंने आपको बता दिया है इसके अलाओ कोई चार्ज नहीं है मंदिर में जाके आप पूजा करते हो यह तो इसके अलाओ कोई भी चार्ज नहीं है जब भी आप इसको प्लैन करो काट मंदू से पोकरा बाए रोड और पो कë 하는데 कर दो के लिए जो लोगों कि लिए वो अलगार जो लगेज के लिए जाने के लिए हो अलग है तो वहन पर पहुंच जाएगा का है तु-अब्स करके दो फिलीए को आपकोल एक्स्ट्रा पर ना पड़ता है यहां मैं कलियर कर दू उन और आपको leftover पैर करना पड़ता है बेगेज के लिए ठीक है तो वो आप चेक कर सकते हो वेबसाइट का लिंक जो टिकेट प्राइस हो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और सारी चीजें मैंने आपको एक्स्प्लेइन कर दी है if you have any question, any doubt about Nepal travel about Nepal tourist sites anything. Simply drop me a comment and then definitely I will be replying, so till then you are, in the next video nieu direct today with another interesting fact about Nepal and interesting information how you can plan the trip for Nepal by flight or by road both i will explain in the next video till then take care bye bye have a great day थेंक यू